राश्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्रोध्योगी की संस्थान द्वारप्रस्चुत्थे एन सी ई आर्टी द्वारप्रकाशित पुस्तक मिलकर सोचें पर आधारित किशोर बच्चों के नैतिक विकास हेतु ध्वनी कारिक्रमों की शंखला इस शंखला में आज प्रस्तुत है कारिक्रम अपने गावों को जानना ये किरपाल सिंग और कमलजीत कौर की कहानी है जिनका पालन पोशन शहर में हुआ था और जो गावों के बारे में कुछ नहीं जानते थे ये कहानी उन लड़के लड़कियों के लिए भी है जो वास्तविक भारत के बारे में बहुत कम जानते हैं ये भारत जो हमारे गावों में रहता है किरपाल सिंग और कमलजीत के चाचा हरिंदर ने कई बार उन्हें अपने गावों में आने का निम्मंत्रण दिया था उनके भाई गुर्मिंदर तो शहर के आराम और सुविधाओं के कारण शहर में ही बस कह थे फरिंदर गावों में अपनी खेती बाड़ी के बीच बस कहे थे इस बार किरपाल और कमलजीत ने चुटियों में अपने चाचा के गावों जाने का निश्चे किया वे दोनों गावों तो गए लेकिन उनका मन उत्साह तथा संदेह से भरा हुआ था खेर वे वहाँ पहुँच गए उनके चाचा का घर पक्का था जिसमें एक सुन्दर आंगन था घर के ठीक सामने एक चमकती नदी थी फिर भी पहले दिन वे बड़े निराश थे किन्तु शाम तक उन्हें इतनी अच्छी अच्छी चीजें खाने को मिली कि गाउन ने उनका मन जीत लिया ताजे अमरूद, भुट्टा, लसी के बड़े बड़े गिलास, मक्खन और रात में मकई की रोटी और सरसों का साग इतनी स्वादिष्ट चीजें उन्हें पहले कभी नहीं मिली थी रात होते होते चाचा ने वचन दिया कि अगर वे दूसरे दिन सुभह जल्दी उठेंगे तो वे उन्हें अपना खेत और गाउं दिखाने ले जाएंगे कमलचीद सुभह पांच बजे उठकर बैठ गई शहर में रहते हुए इतनी सुभह उठने की तो वो कलपना भी न कर सकती थी चोकि उसे प्रकृति से प्रेम था इसलिए वो आंगर में चहल कदमी करने लगी उसने दूर दूर तक फहले आसमान की ओर देखा इसके पहले उसका ध्यान कभी इस ओर नहीं गया था उसकी चाची गोशाला में गायों के दुहने की निगरानी कर रही थी कमलजीत के लिए ये बिलकुल नई बात थी चोकि इसके पहले उसने कभी भी गायों को दूरते हुए न देखा था उसकी चाची ने बिना उबाले ही उसे थोड़ा दूर पीने को दिया कमलजीत को विश्वास नहीं हुआ कि इस प्रकार भी दूद पिया जा सकता है लड़के भी उठ चुके थे और पूरा घर चहल पहल से भर गया सुभह के नाश्ते के बाद वे बाहर जाने के लिए तैयार थे उनके आश्यरे की सीमा न रही जब उन्होंने तूर तक फैली गेहुं की फसल देखी जोकी कटाई के लिए तैयार थी सुनहली सुनहली वे फसल संपन्नता का प्रतीक थी हरिंदर चाचा और अन्य किसानों के खेतों में खेती के लिए कई मशीनों का उप्योग होता था हल और बैल अधिक नहीं दिखाई देते थे बस इक के दुक्के ही दीख पड़ते थे खेती का अधिकाँज काम ट्राक्टर से होता था और अन्य कई तरह की छोटी छोटी मशीने थी जिनसे काम करना आसान हो जाता था खेतों के बीच नहरे थी और वहाँ नलकूप भी लगे हुए थे पहली बार उन्होंने अपने हाथों से मिठी को छुआ था उन्होंने घास फूस साफ की वे घास से खेलते रहे गेहों के धेर देखकर उनकी आँखें फटी की फटी रह गई जो भी वस्तू उन्होंने देखी वही उन्हें भाग गई लगता था जैसे वे बिलकुल बदल गए हूँ दूसरे दिन वे गाउं की दुगदशाला देखने गए जहां हर काम मशीन से होता था उन्होंने देखा कि किस तरह वहां की गाई स्वस्त हैं और उन्हें भार पेट चारा दिया जाता है वहां की गउशालाई कितनी साफ सुत्री हैं पे गायों और भैसों के साथ खेलते रहे उनके बाकी दिन इस आधुनिक गाउं की नई नई वस्तूओं का पता लगाने में हसी खुशी में बीते उन्होंने गाउं का अस्पताल और प्राथमिक चिकित्सा केंद्र भी देखे वे दिविंदर की पाठ्शाला भी गए वो पाठ्शाला एक छोटे से भवन में तो थी किन्तु अच्छी तरह व्यवस्तित थी ऐसा लगता था कि वहां बड़ा आनंद आता होगा जब घंटी बजी तो सब बच्चे अपनी अपनी चटाई लेकर एक खुले स्थान में बैठ गए और इस प्राथना सभा में उन्होंने गीत गाए वे देश के अन्य भागों में हो रही बातों से भली भाती परचित थे कक्षा में वे सब चटाई पर बैठते थे और उन सब के सामने एक-एक चौकी रखी हुई थी जब वे घूमने के लिए निकले तब उन्होंने देखा कि इस गाउं के लोग फिश्ट पुश्ट हैं वे बड़े मेहनती हैं गाउं में एक बढ़ाई भी था जो पलंग, मेज और शेल्फ आधी बनाता था गाउं के मिस्त्री अच्छे कपड़े पहनते थे और सुबह से शाम तक मेहनत करते थे इस गाउं में जीवन का सच्चा रूप देखने को मिला था च्योंकि यहां के लोगों में अच्छे जीवन के लिए प्यार था किरपाल और कमलजीत एक दिन शाम को एक शादी में गए और उसका भरपूर आनंद उठाया वहां सब में अधिथी सतकार की भावना थी उनके चाचा जी फिर उन्हें गाउं में भांगडा दिखाने ले गए और उसे देखकर तो उनकी प्रसन्नता की सीमाना रही हिंदू, मुसल्मान, सिक, सभी धर्मों के लोग एक साथ नाच रहे थी जब उन्होंने इन दोनों नए बच्चों को देखा तो उन्हें भी अपने साथ मिला लिया और वे भी सब के साथ मिलकर खूब नाचे ये भांगडा स्कूल के मज़ पर किये गए भांगडा नृत्त से कितना अलग था यहां अधिक आनंद था दर्शकों की कोई चिंता ही न थी क्या गाउं में गरीबी का नामो निशान नहीं है किरपाल ने पूछा चाचा जी ने बताया कि ये विचार गलत है कि गाउं के लोग अज्यानी हैं और नई बातें सीखना नहीं चाहते गाउं के कई प्रोण व्यक्तियों ने पढ़ना और लिखना सीखा था परन्तु सबसे बड़ी बात तो ये थी कि वे नई बातों को सीखने अपने आपको बदलने और प्रगति के लिए तैयार थे उनमें नई बातों के प्रती जोश था दिलों में उमंग थी और स्वभाव से वे संतोशी थे बच्चों के लिए गाउं की ये सैर इतनी शिक्षा प्रत थी कि जब वे वापस लोटे तो बड़े प्रसन थे गाउं के जीवन के प्रती उनके विचार ही बदल गए थे अपने नन्हें चचेरे भाई दिविंदर के प्रती उनके मन में प्रेम और बढ़ गया था और उन्होंने उसे वचन दिया था कि वे हर छुट्टियों में गाउं लोटेंगे क्या तुम किसी गाउं की सैर पर गए हो? क्या तुम्हारे निजी अनुभव भी इन्ही दो बच्चों के अनुभवों के समान है? अगर तुम्हारे अनुभव भिन्न है तो वो कौन सी बात है जिसने तुम्हें गाउं के प्रती उदासीन बना दिया है? ये ध्यान रखना होगा कि हमारे देश की सभी गाउं इतने ही सम्रिध नहीं है वहां रहने वाले लोगों में से अधिकांज गरीब है और उन्हें मुश्किल से एक समय का भोजन मिलता है गाउं के सभी लोगों के पास जमीन नहीं होती केवल कुछ किसानों के पास ही अपनी जमीन होती है अन्य उनके खेतों में उनके लिए काम करते हैं उनका खेत चोटते है उन्हें बहुत कड़ी महनत करनी पड़ती है पर उन्हें बहुत कम मसदूरी मिलती है इस तरह उनका शोशन होता है यहां निर्धनता है गंदगी, बीमारियां, सभी कुछ है यहां अंदव विश्वास भी है बहुत कम लड़कियां स्कूल जाती है यहां बहुत दुख है परन्तु प्रश्न उठता है कि यदि बीस वर्षों में दिविंदर के गाउं जैसे कुछ गाउं सम्रिद बन सकते हैं तो अन्य क्यों नहीं हो सकते क्या इसका कारण ये है कि हमने उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया अपनी शिक्षा तथा ग्यान को उनके साथ बाटने की दिशा में कुछ ध्यान नहीं दिया गाउं में जाकर स्वेयम देखो कि भारत की वास्तविक दशा क्या है ये खुशी की बात होगी यदि एक दिन तुम्हारे मन में गाउं के लिए कुछ करने और गाउं वालों की हालत सुधारने की भावना जागरित हो अपने गाउं को जानना अभियाप सुन रही थे कारिक्रम विशे संयोजन इवं आलेक अहिल्याचारी अनुवाद राजी रमणन नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर वाचन स्वर राजश्री त्रिवेदी तक नेकी नर्देशन सतीश लाड़े नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान इवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन